नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel free education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जीके जीएस यानी कि सामान्य अध्ययन के मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। और दोस्तों सभी क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे। और दोस्तों ये वो क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। और पहला हमारा क्वेश्चन है, सरोजनी नायडू किस अधिवेशन की अध्यक्ष बनी थी? तो देखो दोस्तों, जो सरोजनी नायडू हैं ये कांग्रेस के कानपुर अधिवेशन की अध्यक्ष बनी थी। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और जो कानपुर अधिवेशन है ये कब हुआ था? तो ये 1925 में हुआ था, ठीक है। जो सरोजनी नायडू हैं ये कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष बनी थी, ठीक है, और कानपुर अधिवेशन में जो कि 1925 में हुआ था, ठीक है। और दोस्तों सरोजनी नायडू, यहाँ से आपको एक दो बातें और याद रखना है। जो सरोजनी नायडू हैं इनको भारत कोकिला के नाम से जाना जाता है, ठीक है। भारत कोकिला किसको कहा जाता है? तो सरोजनी नायडू को कहा जाता है, ठीक है। और इनको भारत कोकिला किसने कहा था? तो महात्मा गांधी जी ने इनको भारत कोकिला का नाम दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के महान्यायवादी को कैसे नियुक्त किया जा सकता है? दोस्तों भारत के जो महान्यायवादी होते हैं यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया होते हैं, फटाफट से आंसर लगाएं, इनको कैसे नियुक्त किया जा सकता है? दोस्तों इनको राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों महान्यायवादी जो हैं ये देश का प्रथम विधि अधिकारी होता है, ठीक है। और अनुच्छेद छिहत्तर के तहत जो है इनकी इसकी नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है, ठीक है। और महान्यायवादी के जो उम्मीदवार होते हैं उनकी योग्यता क्या होती है? तो उनकी योग्यता जो है ये सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के समान होती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करता है? दोस्तों राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि राष्ट्रपति जब तक चाहे तब तक। तो दोस्तों जो हमारे भारत का महान्यायवादी होता है, ठीक है, वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण किए रहता है, ठीक है। इसका कोई कार्यकाल जो है संविधान में निश्चित नहीं किया गया है, लेकिन यदि महान्यायवादी चाहे तो वो राष्ट्रपति को कभी भी अपना त्याग पत्र देकर पद से मुक्त हो सकता है। या तो राष्ट्रपति चाहें तो उससे उसको पद से हटा सकते हैं, या फिर जो महान्यायवादी है वो अपना त्यागपत्र देकर पद से मुक्त हो सकता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कपिल वस्तु कहाँ पर स्थित है? दोस्तों कपिल वस्तु जो है ये नेपाल में स्थित है, ठीक है, नेपाल देश में स्थित है। और दोस्तों आपको याद रखना है कि प्राचीन काल में जो शाक्य गढ़ गढ़ था, ठीक है, शाक्य गढ़, तो इसकी राजधानी क्या थी? तो प्राचीन काल में शाक्य गढ़ की राजधानी हुआ करती थी कपिल वस्तु।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, किस मुगल सम्राट ने आलमगीर की उपाधि धारण की थी? फटाफट से आंसर लगाइए, आलमगीर की उपाधि किस मुगल सम्राट ने धारण की थी? तो दोस्तों औरंगजेब जो है इसने आलमगीर की उपाधि धारण की थी, ठीक है। और देखो दोस्तों, दो फैक्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ से कि औरंगजेब का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो औरंगजेब का जो मकबरा है ये खुलदाबाद में है, ठीक है, महाराष्ट्र के खुलदाबाद में इसका मकबरा स्थित है। और दोस्तों सिखों के नौवें नंबर के गुरु थे, उनका नाम था गुरु तेग बहादुर, ठीक है। तो गुरु तेग बहादुर की हत्या किसने की थी? तो औरंगजेब ने ही की थी। ये दो फैक्ट तो हमेशा पूछे जाते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक उड़ने वाले हवाई जहाज में कौन सी ऊर्जा संचित होती है? दोस्तों एक उड़ने वाला हवाई जहाज जो है इसमें स्थितिज और गतिज दोनों प्रकार की ऊर्जाएं होती हैं। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों, जब एरोप्लेन एरोप्लेन जो है ये ग्राउंड से ऊपर की ओर उठता है, ठीक है, तो उसमें स्थितिज ऊर्जा होती है, ठीक है। और जब वह हवा में उड़ता है तो उसमें कौन सी ऊर्जा होती है? उसमें गतिज ऊर्जा होती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, भगत सिंह को फांसी सुनाने वाला न्यायाधीश कौन था? ये बार बार रिपीट होने वाले क्वेश्चन है दोस्तों। भगत सिंह को फांसी सुनाने वाले न्यायाधीश का नाम था जीसी हिल्टन। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव तीनों की फांसी की तारीख जो है ये 24 मार्च 1931 को तय की गई थी। कब? 24 मार्च 1931 को तय की गई थी। लेकिन हमारे इन शेरों से अंग्रेज इतने डरे थे कि इनको एक दिन पहले यानी कि 23 मार्च 1931 को ही शाम को फांसी पर लटका दिया गया। तो दोस्तों हमारे इन भारतीय शेरों के नाम पर वीडियो को एक लाइक जरूर करें। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? दोस्तों भारत का जो प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान है ये गुजरात के गांधीनगर में स्थित है, ठीक है। और दोस्तों जो प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान है इसको शॉर्ट में पीआरआई कहा जाता है, यानी कि प्लाज्मा रिसर्च इंस्टीट्यूट इसको कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड किस दिन घटित हुआ था? दोस्तों जलियांवाला बाग हत्याकांड आपको मैं तारीख के बताना है क्योंकि सन तो सभी में समान है और आजकल इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में जनरेट होते हैं। दोस्तों जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है ये 13 अप्रैल 1919 को गठित हुआ था। वी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और किस दिन? तो बैसाखी के दिन ये घटित हुआ था, ठीक है, बैसाखी के दिन घटित हुआ था। और दोस्तों इस दिन क्या हुआ था? तो अमृतसर के जलियांवाला बाग में डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के विरोध में एक आम सभा चल रही थी, ठीक है। तो वहां पर जनरल डायर ने अंधाधुंध गोलियां चलवाई थी, जिसमें सरकारी रिपोर्ट के अनुसार तीन सौ उन्यासी लोग मारे गए थे। और दोस्तों कांग्रेस समिति ने एक रिपोर्ट जारी की थी, तो कांग्रेस समिति के अनुसार इसमें एक हज़ार लोग मारे गए थे। लेकिन आप लोग जानते हैं कि ये सरकारी आंकड़े हैं और सरकारी आंकड़े कभी सही नहीं होते। आप लोगों के सामने सबसे अच्छा उदाहरण है अभी कोविड का। कोविड में मरते पचास हैं तो वो रिपोर्ट देते हैं पाँच की, ठीक है, तो आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं। और दोस्तों ये जो आम सभा चल रही थी इसकी मुखबरी की थी अपने देश के एक गद्दार ने, ठीक है, एक भारतीय गद्दार था मुखबिर, उसका नाम था हंसराज, ठीक है, हंसराज नामक एक गद्दार था, उसने इस सभा की मुखबरी की थी जनरल डायर से। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रविन्द्रनाथ टैगोर ने किस नरसंहार के विरोध में नाइटहुड की उपाधि लौटा दी थी? पूछने वाले क्वेश्चन है ये, बार बार रिपीट होते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो जलियांवाला बाग नरसंहार हुआ था, ठीक है, इसी के विरोध में रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी थी। तो इस क्वेश्चन का वी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, उस समय जिस व्यक्ति के पास में ये नाइटहुड की उपाधि हुआ करती थी वो उनके नाम के साथ में सर लगा सकते थे, ठीक है, जैसे आप लोग पढ़ते हैं सर रब-, रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है, तो सर लगा सकते थे अपने नाम के साथ में। ये, ये होती थी नाइटहुड की उपाधि और ये रविंद्रनाथ टैगोर ने वापस कर दी थी जलियांवाला बाग नरसंहार के विरोध में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, डायमंड हार्बर और साल्ट लेक सिटी कहाँ पर स्थित हैं? दोस्तों डायमंड हार्बर और साल्ट लेक सिटी जो हैं ये स्थित हैं कोलकाता में। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, पुष्कर झील कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों पुष्कर झील जो है ये राजस्थान में स्थित है, ठीक है, याद रखना पुष्कर झील या फिर पुष्कर सरोवर ये जो है ये राजस्थान के अजमेर जिले में स्थित है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से स्थान को भारत का स्विट्जरलैंड कहा जाता है? देखिए दोस्तों, भारत का स्विट्जरलैंड जो है ये इन स्थानों में से कौसानी को कहा जाता है, ठीक है। कौसानी जो है ये उत्तराखंड के बागेश्वर जिले में एक स्थित खूबसूरत हिल स्टेशन है, ठीक है, और इसको भारत का स्विट्जरलैंड कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, इंदिरा पॉइंट कहाँ पर स्थित है? दोस्तों इंदिरा पॉइंट जो है ये अंडमान निकोबार में स्थित है, ठीक है, और जो इंदिरा पॉइंट है ये भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु माना जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र टसीगंग किस भारतीय राज्य में स्थित है? दोस्तों सबसे पहले आपको याद रखना है कि दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र कहाँ पर का नाम क्या है? तो टसीगंग इसका नाम है, और ये कहाँ पर स्थित है? दोस्तों ये हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले में स्थित है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, गुजरात के कांडला बंदरगाह का नया नाम क्या किया गया? दोस्तों गुजरात का जो कांडला बंदरगाह है इसका नया नाम पंडित दीनदयाल उपाध्याय बंदरगाह किया गया, और ये कब किया गया? ये दो हज़ार सत्रह में किया गया।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, विद्याधर सेतु कहाँ पर स्थित है? दोस्तों विद्याधर सेतु ये कहाँ पर स्थित है? ये कोलकाता में स्थित है, ठीक है। और ये किस नदी पर बना हुआ है? तो ये कोलकाता में हुगली नदी पर बना हुआ है। और दोस्तों विद्याधर सेतु इसका नाम जो है बंगाल के प्रसिद्ध समाज सुधारक थे, उनका नाम था ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ठीक है। तो इन्हीं के नाम पर इस सेतु का नाम रखा गया विद्याधर सेतु। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रपति का अध्यादेश कितनी अवधि के लिए लागू रहता है? दोस्तों राष्ट्रपति जो अध्यादेश जारी करते हैं, इनका जो अध्यादेश है ये अधिकतम छह माह तक लागू रह सकता है। देखिए दोस्तों संविधान का एक अनुच्छेद है, अनुच्छेद 123, ठीक है, और इसके तहत में राष्ट्रपति के पास में संसद संसद के सत्र में न रहने की स्थिति में अध्यादेश जारी करने की शक्ति होती है, ठीक है। और अध्यादेश जारी होने के बाद में इसे संसद के द्वारा अनुमोदित किया जाना आवश्यक है, चूंकि संसद के दोनों सत्रों के बीच का अंतराल होता है अधिकतम छह माह का, ठीक है, इसलिए जो अध्यादेश है ये अधिकतम छह माह तक लागू रह सकता है। याद रखेंगे ये क्वेश्चन कई बार रिपीट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, असहयोग आंदोलन कब वापस ले लिया गया था? दोस्तों असहयोग आंदोलन ये 5 फरवरी 1922 को वापस ले लिया गया था। दोस्तों असहयोग आंदोलन की शुरुआत कब से हुई थी? तो 1 अगस्त, याद रखना इसकी शुरुआत 1 अगस्त 2020, सॉरी 1 अगस्त 1920 से इसकी शुरुआत की गई थी। और 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा नामक एक हिंसक घटना हुई थी। इस घटना में क्या हुआ था? तो भीड़ ने Police थाने में आग लगा दी थी और इस घटना में जो चौरी चौरा की घटना है इसमें 22 पुलिसकर्मी मारे गए थे। और इसी आंदो इसी के बाद में असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया गया था। कब? तो फरवरी 1922 में इसको वापस ले लिया गया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर किसने कहा था? दोस्तों गांधी जी को अर्धनग्न फकीर जो है ये विंस्टन चर्चिल ने कहा था। ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और विंस्टन चर्चिल जो हैं ये अंग्रेजी राजनीतिक थे और द्वितीय विश्व युद्ध के समय में ये इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब दूसरा विश्व युद्ध हुआ उस समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो विंस्टन चर्चिल ही थे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, किस मंदिर का गलियारा सबसे लंबा गलियारा है? तो देखो दोस्तों जो रामेश्वरम मंदिर है, ठीक है, रामेश्वरम मंदिर जो है ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है और इसका जो गलियारा है ये सबसे लंबा गलियारा माना जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे ऊंची झील का नाम क्या है? दोस्तों दुनिया की सबसे ऊंची झील का नाम है टिटिकाका झील, ठीक है, क्या नाम है? टिटिकाका झील। और ये टिटिकाका झील जो है ये दक्षिण अमेरिका में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अंतरराष्ट्रीय श्रम संगठन, इसको आईएलओ कहा जाता है, इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? दोस्तों आईएलओ इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, हिंदी में इसको अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन कहते हैं। और इसका जो हेडक्वार्टर है ये जेनेवा में स्थित है और इसकी स्थापना 1919 में की गई थी। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्रधानमंत्री के शासनकाल में संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया था? दोस्तों जो संपत्ति का अधिकार है पहले ये मौलिक अधिकारों की सूची में आता था, ठीक है, लेकिन ये मोरारजी देसाई के कार्यकाल में हटाया गया। दोस्तों एक्चुअल में हुआ था चवालीसवां संविधान संशोधन, ठीक है, और चवालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? 1978 में। इस समय प्रधानमंत्री कौन थे? मोरारजी देसाई थे, ठीक है। तो जो संपत्ति का अधिकार है इसको मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया और इसको एक कानूनी अधिकार बना दिया गया है और अब इसको अनुच्छेद 300 ए के अंदर रखा गया है, ठीक है। और अनुच्छेद तीन सौ, तीन सौ ए में यह एक कानूनी अधिकार बन गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, साइमन कमीशन का विरोध करते हुए पुलिस हमले के कारण किस राष्ट्रवादी नेता की मृत्यु हो गई थी? दोस्तों साइमन कमीशन, सबसे पहले आपको याद रखना है कि साइमन कमीशन ये भारत कब आया था। तो साइमन कमीशन जो है विथ डेट की याद रख लो, ये 3 फरवरी 1928 को भारत आया था, ठीक है। और इसी का विरोध करते हुए एक हमारे राष्ट्रवादी नेता थे, उनका नाम था लाला लाजपत राय, और पुलिस की लाठियों के कारण इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। और देखो दोस्तों लाला लाजपत राय का उपनाम क्या है? इनको पंजाब केसरी कहा जाता है, ठीक है। इनकी दो पुस्तकें हमेशा एग्जाम में पूछी जाती हैं, एक अनहैप्पी इंडिया और दूसरा यंग इंडिया, ठीक है। तो ये पुस्तकें इन्होंने लिखी। इनका प्रमुख नारा था, मेरे शरीर पर पड़ी एक एक लाठी अंग्रेजी शासन के ताबूत की कील साबित होगी। देखिए दोस्तों आपको याद रखना है इनकी दो पुस्तकें कैसे याद रख सकते हैं, ये इनकी मृत्यु कैसे हो गई थी, तो अंग्रेजों का ये विरोध कर रहे थे और अंग्रेजों जो पुलिस लाठ अंग्रेज पुलिस की जो लाठियां पड़ी थी उनके कारण इनकी मृत्यु हो गई थी। तो याद रखना इनकी पुस्तकें, लॉजिक हम लगाएं तो आप क्या कहेंगे, अनहैप्पी इंडिया पुस्तक इन्होंने एक इसलिए लिख दी क्योंकि ये, ये हैप्पी नहीं थे इंडिया में उस समय जो शासन चल रहा था उससे, ठीक है। और यंग इंडिया इसलिए लिख दी, इन्होंने कहा यदि मैं जवान होता, यदि मैं यंग होता इंडिया में तो इस प्रकार से मुझे लाठी ना पड़ पाती, मैं अच्छे से विरोध कर पाता और मेरी मृत्यु नहीं होती। तो याद रखना इनके ऊपर लाठियां पड़ी, केवल हमें लॉजिक लगाना है, इसको माइंड नहीं करना, हमें एक नंबर से मतलब है, तो हमें लॉजिक लगाना है इनकी मृत्यु लाठियों के कारण हुई। तो इन्होंने कहा कि यदि हम यंग होते, ठीक है, तो इन्होंने यंग इंडिया पुस्तक लिख दी और ये अनहैप्पी रहते थे इंडिया से, कुछ भी लॉजिक लगाएं, ठीक है, जबकि ये देश देश के लिए लड़ते शहीद हुए हैं। तो ऐसा माइंड नहीं करना, कुछ लोग माइंड करके गलत कमेंट करते हैं। मैं तो इसलिए ये लॉजिक बताता हूँ, इस लॉजिक से मैंने याद किया है और यदि आप चाहें तो आप भी इस प्रकार से कुछ लॉजिक लगाकर याद रख सकते हैं, क्योंकि जो स्टैटिक जीके होता है कुछ चीज़ें ऐसी रहती हैं कि हमें याद तो हैं लेकिन हम भूल जाते हैं या फिर हम कंफ्यूज हो जाते हैं, और यदि आप लॉजिक लगाते हैं तो मैं गारंटी देता हूँ मरते दम तक आपको ये चीज़ें याद रहेंगी। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन आपके लिए चैलेंजिंग क्वेश्चन है, इसी वीडियो से मैंने ये क्वेश्चन लिया है। चौरी चौरा नामक स्थान जो है ये भारत के किस राज्य में है? यदि आपने वीडियो बहुत ही अच्छे से देखा होगा तो आप बता पाएंगे कि चौरी चौरा नामक जो स्थान है ये किस राज्य में स्थित है। ठीक है, चार ऑप्शन आपके लिए दिए गए हैं। तो थैंक यू दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा ईमानदारी से हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर करें। जो न्यू स्टूडेंट हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें ताकि जब भी मैं कोई नया और इसी प्रकार का लेटेस्ट वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख सकें। थैंक यू दोस्तों, राम राम, दुआ सलाम, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।